गुड मॉर्निंग सेवेंथ क्लास यहाँ हमारे द्वारा HISTORY का फोर्थ चैप्टर मुगल साम्राज्य कल स्टार्ट कर दिया गया था। आज हम उसी चैप्टर में पेज नंबर 47 से आगे बढ़ते हुए अध्ययन करेंगे। मुगल सैन्य अभियान। प्रथम मुगल शासक बाबर जो था 1526 ईस्वी से 1530 उसका कार्यकाल रहा था भारत में साम्राज्य का। ने जब चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में फरगाना फरगाना जो उसकी मूल जन्मभूमि थी, राज्य का उत्तराधिकार प्राप्त किया था, तो उसकी उम्र केवल 12 वर्ष की थी। बाबर जब फरगाना का शासक बना था तब वो बारह वर्ष की उम्र का अल्प आयु का बच्चा था। ऐसी स्थिति के अंतर्गत जो मंगोलों की शाखा थी, उज़्बेकों के आक्रमण के कारण उसे अपनी पैतृक गद्दी को छोड़ना पड़ा था। मतलब फरगाना से उसको हटा दिया गया या भगा दिया गया था मंगोलों के द्वारा। अनेक वर्षों तक भटकने के बाद 1504 ईस्वी में काबुल पर कब्जा कर लिया गया। उसने 1526 में दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी को पानीपत के युद्ध में हराया था और दिल्ली और आगरा को अपने कब्जे में कर लिया था। ये लाइन नोट कर लेना बेटा, एक तो पंद्रह सौ चौरानवे में फरगाना की गद्दी पर बाबर बैठा था, फिर 1504 में काबुल पर अधिकार किया और 1526 में इब्राहिम लोदी को उसने पानीपत के युद्ध में हराया था। उसके बाद दिल्ली और आगरा पर मुगल साम्राज्य की स्थापना भी बाबर के द्वारा ही की गई थी। तालिका एक जो दे रखी है बेटा आपके नेक्स्ट पेज पर दे रखी है, हम उसका अध्ययन बाद में करेंगे, पहले यहाँ पर अध्ययन कर लेते हैं कंप्लीट। तालिका एक में मुगलों के प्रमुख सैन्य अभियानों को दिखाया गया है। मुगल शासनकाल के अंतर्गत जो प्रमुख शासक बैठे थे उनके द्वारा किए गए प्रमुख अभियान और प्रमुख युद्ध और प्रमुख कार्य आपके उस तालिका में आपको मिल जाएँगे। वो तालिका आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसमें बहुत सारे जीके के क्वेश्चन आपके सॉल्व होंगे। आगे बढ़ रहे हैं हम। तालिका एक में मुगलों के प्रमुख सैन्य अभियानों को दिखाया गया है, इसे ध्यान से पढ़िएगा। क्या आप इस लंबे घटनाक्रम में कोई पुनरावृत्ति ढूंढ सकते हैं? उदाहरण के लिए आप ये गौर करेंगे कि अफगान मुगल सत्ता के लिए तात्कालिक खतरा थे। मुगलों और अहोम, जो अध्याय सात में आपको पढ़ने को मिलेगा, अहोम कौन सी जनजाति थी और किस तरह से उन्होंने विद्रोह किया मुगल साम्राज्य के खिलाफ और क्या-क्या उन्होंने सफलताएँ प्राप्त की थी। सिख, सिख जो थे वो पंजाब से और इस एरिए से ही आए थे। इन्होंने भी मुगल साम्राज्य के खिलाफ विद्रोह किया था। इनके बारे में डिटेल में अध्ययन आप आठ और दस अध्याय में पढ़ेंगे।
मेवाड़ और मारवाड़, ये अपने राजस्थान के ही दो प्रमुख क्या कहते हैं, राज्य थे, मेवाड़ और मारवाड़। इसके बारे में इनसे मुगलों के कैसे संबंध रहे थे, ये आपको अध्याय नौ में पढ़ने को मिलेगा। सफाविद ईरान से अकबर और हुमायूं के संबंधों में क्या अंतर था? क्या औरंगज़ेब के शासनकाल में गोलकुंडा और बीजापुर के अधिग्रहण से दक्षिण के युद्ध का अंत हो पाया था? इस तरह की जानकारियाँ आपको इस चैप्टर में पढ़ने को मिलेगी बेटा। यहाँ पर आपके दो चित्र और बने हुए हैं। पहला चित्र जो आप ध्यान से देखोगे, जिस पर चित्र तीन लिखा हुआ है, उसमें आपको हाथी दिखाई दे रहे हैं, जिसमें चार हाथी, चार पांच हाथी दिखाई दे रहे हैं। उनके पीछे घोड़ा गाड़ी है और उसके बाद पीछे की साइड में पैदल सैनिक और ये सब दिखाई दे रहे हैं। तो भारत की युद्ध प्रणाली के अंदर हाथी घोड़ों का प्रयोग करते हुए सेना का प्रयोग किया जाता था। यह सेना के ये भी प्रमुख अंग होते थे और इन्हें सेना के आगे की साइड में स्थान प्रदान किया जाता था। दूसरी तरफ की सेना जो है नीचे वाले चित्र चार में दिखाई गई है, जिसमें आपको तोपें दिखाई दे रही है स्टार्टिंग में, उसके पीछे सैनिक हैं जिनके कंधों पर बंदूकें दिखाई दे रही होंगी आपको, और सेना की संख्या भी बहुत कम है। ये हमें नया ही युद्ध प्रणाली दिखाई दी थी। बाबर ने जब भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना के लिए पानीपत का युद्ध इब्राहिम लोदी से लड़ा था 1526 में, तो उसने इस तरह की सामग्री या बारूद, तोप और बंदूकों की सहायता से इस युद्ध को जीता था। जबकि इब्राहिम लोदी के पास बहुत अधिक संख्या में सेना थी, मात्रा सेना की अधिक थी, लेकिन फिर भी तोप और बंदूकों के आगे उनकी एक नहीं चल पाई थी। तो यहाँ पर अपने तीसरे चित्र और चौथे चित्र के साथ जो लिखे हुए शब्द हैं, वाक्य हैं, हम उनका अध्ययन कर रहे हैं। चित्र तीन के नीचे लिख रखा है, मुगल फौज अभियान पर युद्ध के प्रयोग होने के होने वाले बारूद की तकनीक भारत में चौदहवीं शताब्दी में लाई गई थी। आग्नेय शास्त्रों के लिए इसका प्रयोग सबसे पहले गुजरात, मालवा और दक्षिण जैसे प्रांतों में, प्रदेशों में हुआ था। अतः एवं आरंभिक सोलहवीं सदी में बाबर के द्वारा इसका प्रयोग किया गया था। और चित्र चार जो दिखाया गया है उसमें सोलहवीं शताब्दी के युद्धों में तोप और गोलाबारी का पहली बार इस्तेमाल हुआ। बाबर ने इसका पानीपत की पहली लड़ाई में प्रभावी ढंग से प्रयोग किया था। नेक्स्ट पेज पर चलते हैं बच्चों। यहाँ पर यहाँ हमारे एक तालिका बनी हुई है जिसका उल्लेख पहले भी किया गया था कि तालिका एक जो है उसके अंतर्गत मुगल शासकों के बारे में बताया गया है, जिसमें मुगल शासकों के द्वारा प्रमुख मुगल शासक और उनके द्वारा किए गए कौन-कौन से अभियान, घटनाएं थी जीवन की, उन सब की जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी।
इसके अंतर्गत सबसे पहले बाबर को लिया गया है। बाबर का कार्यकाल भारत में 1526 से 1530 का रहा था। 1526 में पानीपत के मैदान में इब्राहिम लोदी और अफगान समर्थकों को हराया था। 1527 में खानवा के युद्ध में राणा सांगा राजपूत राजाओं और उनके समर्थकों को हराया था। आप लोग ये मत सोचना कि यहाँ पर तो खानुबा लिखा हुआ है और मैं खानवा शब्द का प्रयोग कर रही हूँ। बच्चों, आगे की कक्षाओं में आपको खानवा का युद्ध ही पढ़ने को मिलेगा, खानुवा शब्द नहीं पढ़ने को मिलेगा। और उन्नीस सौ और 1528 ईस्वी में चंदेरी में राजपूतों को उसने हराया था। 1530 में इसकी मृत्यु हो गई थी और मृत्यु से पहले दिल्ली और आगरा में मुगल नियंत्रण स्थापित कर गया था। 1530 से 1540 तक का कार्यकाल जो था हुमायूं का रहा था। फिर उसके बाद शेरशाह सूरी ने इसको हरा दिया था। 15 वर्ष तक शेरशाह सूरी जो अफगान शासक था उसका शासनकाल रहा था और उसके बाद 1555 में इसने फिर शेरशाह सूरी को हराकर अब मुग भारत में मुगल साम्राज्य की दोबारा से स्थापना कर दी थी। हुमायूं के बारे में बच्चों अब आप लोग पढ़ रहे हैं। हुमायूं ने अपने पिता की वसीयत के अनुसार जायदाद का बंटवारा कर दिया। प्रत्येक भाई को एक एक प्रांत मिला था। उसके भाई मिर्जा कामरान की महत्वाकांक्षाओं के कारण ही हुमायूं अपने अफगान प्रतिद्वंदियों के सामने फीका पड़ गया था। शेर खान ने हुमायूं को दो बार हराया था, एक बार पंद्रह ईस्वी में चौसा के युद्ध में और दूसरी बार 1540 के कन्नौज के युद्ध में। इन पराजयों ने उसे ईरान की ओर भागने पर बाध्य कर दिया था। बच्चों, ये दोनों युद्ध भारत में बहुत महत्वपूर्ण है। इसमें अफगान शासक शेरशाह सूरी के द्वारा हुमायूं को हटा भारत से भागने पर मजबूर कर दिया गया था और पंद्रह का चौसा का युद्ध और 1540 का कन्नौज का युद्ध दोनों ही आप लोग अच्छे से याद कर लेना नाम। और शेरशाह सूरी के द्वारा इसमें हुमायूं को हराकर ईरान की तरफ धकेल दिया गया था। ईरान में हुमायूं ने सफाविद शाह की मदद ली थी, मतलब वहाँ का जो शासक था सफाविद शाह, उसकी सहायता लेकर 1555 ईस्वी में दिल्ली पर पुनः कब्जा कर लिया, परंतु उसने अगले ही वर्ष इस इमारत में एक दुर्घटना में उसकी मृत्यु हो गई थी। अब आया अकबर का कार्यकाल। बच्चों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण कार्यकाल है। 1556 से लेकर 1605 ईस्वी तक का इसका कार्यकाल रहा था। इसकी महत्वपूर्ण विशेषताओं, इस कितने लंबे कार्यकाल जो अकबर का रहा था, इसे तीन भागों में विभक्त किया करके हम अध्ययन करते हैं। पहला वह काल जब वह बाल्यकाल में अपनी गद्दी पर बैठा था। उसके बाद मिडाइवल टाइम जिसके अंतर्गत 1570 से 1580 तक का पंद्रह, उसके बाद जो काल था, और उसके बाद तीसरा काल था जिसमें पिचासी से लेकर छः।
1605 तक का कार्यकाल सम्मिलित किया जाता है बेटा। पढ़ते हैं अपन अकबर को सोलह सौ पंद्रह सौ छप्पन से लेकर 1605 तक का कार्यकाल। पेज नंबर 48 तालिका आपकी अध्ययन की जा रही है। तेरह वर्ष की अल्पायु में ही अकबर सम्राट बन गया था। उसके शासनकाल को तीन अवधियों में विभाजित किया जाता है। 1556 से 1570 तक के मध्य अकबर अपने संरक्षक बैराम का नाम नोट कर लेना। उसके संरक्षक का क्या नाम था? बैराम खां। और अपने घरेलू कर्मचारियों से स्वतंत्र हो गया था। उसने सूरी और अन्य अफगान निकटवर्ती राज्यों, मालवा और गोंडवाना तथा अनेक, तथा अपने सौतेले भाई मिर्जा हाकिम और उज्बेकों के विद्रोह को दबाने के लिए सैनिक अभियान चलाए थे। सोलह सौ अड़सठ में सिसोदिया की राजधानी चित्तौड़ और पंद्रह सौ पंद्रह सौ अड़सठ में सिसोदिया की राजधानी चित्तौड़ और पंद्रह सौ उनहत्तर में रणथंभौर पर उसका कब्जा, उसने कब्जा कर लिया था। अब सेकंड टाइम पीरियड चालू हो रहा है अकबर का, जिसके अंतर्गत उसने 1570 से पंद्रह के मध्य गुजरात के विरुद्ध सैनिक अभियान हुए। इन अभियानों के पश्चात उसने पूर्व में बिहार, बंगाल और उड़ीसा में भी अभियान चलाए थे, जिन्हें सेवन, फिफ्टीन सेवेंटी नाइन से एटी में मिर्जा हाकिम के पक्ष में हुए विद्रोह ने और जटिल बना दिया था। फिर पंद्रह से पंद्रह सौ सोलह सौ पाँच तक का काल आता है। इस काल के मध्य अकबर ने साम्राज्य का विस्तार किया, उत्तर पश्चिम में अभियान चलाए, सफाविदों को हराकर कांधार पर कब्जा किया, कश्मीर को भी उसने मुगल साम्राज्य में जोड़ लिया। मिर्जा हाकिम की मृत्यु के पश्चात काबुल को उसने अपने राज्य में मिला लिया। दक्षिण के अभियानों की शुरुआत हुई और बरार, खानदेश और अहमदनगर के कुछ हिस्सों को अपने राज्य में मिला लिया। अपने शासन के अंतिम वर्षों में अकबर की सत्ता राजकुमार सलीम के विद्रोह के कारण लड़खड़ा गई थी। सलीम, यही सलीम आगे चलकर सम्राट जहांगीर कहलाया था। बेटा यहाँ पर हमारे द्वारा आज की क्लास को ऑफ किया जा रहा है। कल हम पेज नंबर 49 से इसी तालिका का आगे का पेज पढ़ेंगे, जिसमें और शासक जहांगीर, शाहजहाँ और औरंगजेब के बारे में अध्ययन किया जाएगा। ये सभी शासक मुगल साम्राज्य में नींव की ईंट सिद्ध हुए थे, मतलब नींव के पत्थर थे, और इन्होंने मजबूत मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी। Thank you बेटा आज के लिए।